नमस्कारम एवरीवन, सभी का स्वागत है चैनल में। यूट्यूब साइंटिस्ट दोस्तों, कई सारे यूट्यूबर हैं जो एक कैटेगरी में आते हैं, साइंटिस्ट्स की कैटेगरी में आते हैं, यूट्यूब साइंटिस्ट्स। बड़े फेमस फेमस लोग हैं, कुछ हैं जो आईआईटी आईआईएम से पास आउट है, सरकारी ऑफिसर भी रह चुके हैं। कुछ ऐसे हैं जिनका यूट्यूब चैनल बहुत ज़्यादा फेमस है और वो इंडिया से बाहर रहते हैं। एक आधा और हैं जो इंग्लिश में साइंस करके उनके कुछ चैनल हैं। तो ये लोग जो है अपने आप को साइंटिस्ट की कैटेगरी में रखते हैं और sadhguru की जो बातें हैं उन बातों को कट करने की कोशिश करते हैं, जिसमें से एक बात है कि sadhguru ने किसी वीडियो में बोला था कि वाटर हैज़ memory, और उसी बात को लेकर ये जो साइंटिस्ट है, साइंटिस्ट है जो, वो साइंटिस्ट कहते हैं कि ऐसे ही बाबाओं ने भारतवर्ष में छूत और अछूत की जो प्रथा है वो चलाई थी कि भारत में ऐसा कहते हैं ना कि हर किसी के हाथ का पानी नहीं पीना चाहिए। तो साइंटिस्ट कह रहे हैं कि पानी तो पानी होता है और जो है पानी में मेमोरी नहीं होती है। बिल्कुल इनकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन जो मेथड इनका है, अगर ये साइंटिफिकली भी इस, इसको इस चीज़ की तरफ जाना चाहते हैं, तर्क देना चाहते हैं, ये ऐसा कह रहे हैं कि साइंटिस्ट ने अभी तक ये प्रूफ नहीं किया है, कोई भी रिसर्च पेपर ऐसा प्रूफ नहीं हुआ है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड जर्नल में जिसमें ये बताया गया कि वाटर हैज memory. तो sadhguru ने ये बात कही कि वाटर हैज memory, ऐसा कोई आज तक साइंटिफिक रिसर्च पेपर पब्लिश नहीं हुआ है। तो क्या sadhguru की ये बात कहने पे कि वाटर हैज memory, ये बात गलत है क्या? इस बात को सही प्रूव नहीं किया गया है कि वाटर हैज memory, पर इसका मतलब ये थोड़ी है कि वाटर में मेमोरी नहीं है। इस बात को प्रूव किसी ने नहीं किया कि वाटर में मेमोरी नहीं है। अभी तक ये प्रूव भी नहीं किया गया है कि वाटर में मेमोरी होती है, लेकिन किसी ने ये भी डिस्प्रूव नहीं किया कि वाटर के अंदर मेमोरी नहीं होती है। तो अगर ये so called scientist intellectual beings कह रहे हैं कि sadhguru गलत कह रहे हैं, तो आप ये बताओ, आप ये प्रूव कर दो ना कि वाटर में मेमोरी नहीं होती है। वाटर में अगर मेमोरी नहीं होती है तो जो sadhguru कह रहे हैं वो गलत अपने आप सिद्ध हो जाएगा। लेकिन एक्चुअली सच्चाई बताऊं क्या है, इन लोगों को केवल sadhguru की बात को काटना है और ये दिखाना है कि sadhguru गलत भ्रम फैला रहे हैं, परंतु सच्चाई पूरी दुनिया को मालूम है कि दुनिया के बड़े-बड़े साइंटिस्ट, चाहे वो फिर एस्ट्रोनॉमर्स हो, चाहे फिर फिजिसिस्ट हो, चाहे फिर वो न्यूरोलॉजिस्ट हो, दुनिया के बड़े-बड़े फील्ड के जितने भी साइंटिस्ट हैं सब sadhguru से आकर बात कर रहे हैं। लेकिन फिर भी ये यूट्यूब साइंटिस्ट जो है, they are saying कि जो sadhguru कहते हैं वो गलत है।
आप फिर से इस चीज़ को समझना कि अगर ये इतने ही बड़े साइंटिस्ट हैं तो इनसे ये पूछा जाए या इन, इनसे ये कहा जाए कि आप ये प्रूफ करके दिखा दो कि जो सदगुरु कह रहे हैं वो गलत है, वाटर हैज़ मेमोरी। अगर आप ये कह रहे हो कि ऐसा नहीं होता है तो आप प्रूफ करके दिखाओ कि water has, water don't have memory, ये आप प्रूफ करके दिखा दो तो आपकी बात सही हो जाएगी। तो मैं ये, ये चीज़ें यहाँ पर क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि हम लोग ना बड़ी जल्दी बहकावे में आ जाते हैं कि जो उनके एक्सपीरियंस में नहीं है, जो इन यूट्यूब साइंटिस्ट के एक्सपीरियंस में नहीं है, तो क्या वैसा पॉसिबल नहीं है क्या? अभी तक ये किसी ने प्रूव नहीं किया है कि वाटर में मेमोरी नहीं होती है, तो इससे सदगुरु का स्टेटमेंट गलत नहीं हो जाता कि सदगुरु ने कहा कि वाटर में मेमोरी है। तो अभी सदगुरु के इस स्टेटमेंट के साइड या इस स्टेटमेंट को प्रूव करने के लिए कोई थ्योरी नहीं आई है, तो इसके अपोजिट में भी कोई थ्योरी नहीं है। तो अगर आपको साइंटिफिकली चलना है तो साइंस ऐसे चलती है, उसका उल्टा प्रूफ करके दिखाओ, उसको गलत प्रूफ करके दिखाओ। जब तक आपने उसको गलत प्रूफ नहीं किया तब तक वो सही ही है। एक तरीके से आप ऐसे भी समझ सकते हो कि उसको गलत प्रूफ नहीं किया गया तो चांस हो सकता है कि वो गलत भी है, वो सही भी है। तो आप ऐसे कैसे कह दे रहे हो? और एक ह्यूमन बीइंग जो उस लेवल का है, जिससे बड़ी बड़ी दुनिया के जो साइंटिस्ट हैं वो उनसे आगे बात कर रहे हैं, तो उनकी बात में कुछ ना कुछ भरोसा, कुछ ना कुछ तो भारीपन होगा। सदगुरु कहते हैं कि जो मैं बात कह रहा हूं उस बात को आपका लॉजिकल माइंड अभी अंडरस्ट-, अ, अभी एक्सेप्ट नहीं कर पाएगा, पर इस चीज़ की गलती मत करना कि जो मैं कह रहा हूं उसको बिलीव भी मत करो और जो मैं कह रहा हूं उसको डिसबिलीव भी मत करो, उस पर भरोसा भी मत करो और उसके, उसके अगेंस्ट भी मत जाओ। वही कह रहे हैं कि जब तक आप, आपके एक्सपीरियंस में नहीं होगा तब तक उस चीज़ को सच नहीं मानना। फिर ऐसे एक बार सदगुरु ने यह कहा था कि अगर एक, एक फीमेल जुड़वा बच्चों को जन्म देती है तो जो फीमेल है उनकी एक ब्रेस्ट में अलग तरीके का दूध निकलता है, दूसरी ब्रेस्ट में अलग तरीके की क्वालिटीज़ के साथ मिल्क निकलता है। तो इस पर भी ट्विटर में, फिर ट्विटर में इन लिए जो बड़े-बड़े साइंटिस्ट हैं इन्होंने आके फिर कोई कोई बातें कहनी स्टार्ट कर दी। क्या इन लोगों ने वो, वो बात को गलत प्रूफ किया क्या? नहीं किया। तो वो सही कैसे हो गए? ये साइंटिस्ट सही कैसे हो गए? यूट्यूब साइंटिस्ट सही कैसे हो गए? ये सदगुरु की बात को गलत प्रूफ नहीं कर रहे तो वो खुद कैसे सही हो गए? तो आप इस चीज़ को समझना, ये अप्रोच आपके लिए, मैं आपको अवेयर करने के लिए वीडियो बना रहा हूँ। इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना कि अगर वो उनको गलत प्रूफ नहीं कर पा रहे हैं तो इसका मतलब क्या है कि अभी तक वो भी सही नहीं है। ये साइंटिस्ट सही नहीं है जो सदगुरु की बात वो गलत कह रहे हैं। वो जब तक उनकी बात को गलत प्रूफ करके न दिखाएं तब तक सदगुरु गलत नहीं है। ठीक है, तो इस चीज़ को आपके माइंड में आपने रखना है। एक बात और मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ये जो साइंटिस्ट हैं एक्चुअल में जो साइंटिस्ट हैं वो लोग भी अब ये चीज़ को एक्सेप्ट कर रहे हैं कि वो नहीं जानते हैं जितना उनको लगता था कि वो जान गए, बट अभी भी बहुत बड़ा पोर्शन ऐसा बहुत बड़ा पोर्शन ऐसा है इस फिजिकल यूनिवर्स का जिसके बारे में वो लोग नहीं जानते हैं। पहले तो हम लॉजिकली चल रहे थे, अब एक अलग कॉन्सेप्ट आया है फजी लॉजिक, जहाँ पर कुछ मैं आपको जस्ट एग्जांपल देना चाह रहा हूँ, दो प्लस दो को पाँच के बराबर प्रूफ किया जा सकता है, प्रूफ किया जा सकता है। तो ये फजी लॉजिक के अंडर ये चीज़ आने लग गई है, तो लॉजिक से भी हटके कोई और चीज़ है। तो ये जो यूट्यूब यूट्यूब साइंटिस्ट हैं, इनको लगता है कि इनका जो लॉजिक है उस लॉजिक के परे कोई चीज़ हो नहीं सकती। और इन यूट्यूब साइंटिस्ट पर आपको भरोसा इसलिए भी नहीं करना है क्योंकि ये यूट्यूब साइंटिस्ट जो है इनका खुद का अपना कुछ एजेंडा चल रहा है और वो अपना एजेंडा आपके माइंड में थोपना चाहते हैं, आपको अपने घेरे में लेकर रखना चाहते हैं कि आप उनके घेरे से बाहर ना चले जाओ, क्योंकि अगर आपने उनके आप उनके घेरे से बाहर चले गए तो फिर उनकी तो उनकी जो फ़ैन फॉलोइंग है या उनका जिनके ऊपर राज करने का मन था वो उनके हाथ से बाहर निकल गए और उनका शिकंजा जो है वो ख़त्म हो जाएगा, तो वो किसके ऊपर राज करेंगे। तक वो आप लोगों की आंखें नहीं खुलने देना चाहते, आपको इस तरीके से बांधेंगे कि आपने तो टेक्स्ट बुक में पढ़ा ही होगा कि वाटर मेमोरी कार्ड में मेमोरी इलेक्ट्रॉन्स की वजह से स्टोर होती है, लेकिन वाटर के वाटर में कुछ ऐसी क्वालिटी नहीं होती है कि वाटर जो है वो मेमोरी स्टोर कर सकता है। साइंटिस्ट इन साइंटिस्ट में पूछना चाहूँगा कि अगर वाटर वाटर ही होता है, चाहे कहीं का भी वाटर हो, तो जो गंगा जी का पानी है उस पानी के बारे में अब तक साइंटिस्ट जो है कुछ कंक्लूजन क्यों नहीं निकाल पाए। गंगा जी का जो पानी है वो कभी भी ख़राब नहीं होता। आप उसको बोतल में रखो, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल रखे रखो, वो ख़राब नहीं होता। ऐसी क्या क्वालिटी है साइंटिस्ट अभी नहीं बता पाए। तो ये जो ये जो साइंटिस्ट है, यूट्यूब साइंटिस्ट, इनको इनसे पूछना था कि गंगा जी का पानी अलग क्यों है, क्यों उस पानी को सेक्रेट सेक्रेड माना जाता है, क्यों उस पानी को हम अपने ऊपर छिड़कते हैं जब कोई चीज़ ऐसी होती है, अगर हम निगेटिव वातावरण से होकर आए हैं तो हमारे ऊपर गंगा जल छिड़का जाता है। क्यों गंगा जी में ही नहाने जा रहे हैं लोग, क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? अगर पानी पानी ही है तो गंगा जी का स्रोत अलग क्यों है, यमुना जी का स्रोत अलग क्यों है, ऐसा क्यों हो रहा है? सो पूछो, पानी अगर पानी ही है तो वाई गंगा जी की के अंदर ऐसी कैरेक्टरिस्टिक कैसे आ गई, वो पानी ख़राब क्यों नहीं हो रहा है और बाकी वाला पानी जो है वो सड़ जा रहा है? कुछ तो क्वालिटी होगी। और जो है तीर्थ तीर्थ कुंड जो होते हैं वहाँ के पानी में अलग क्वालिटी होती है। वहाँ के कई कुंड ऐसे हैं जहाँ के पानी से हमारी जो बीमारियाँ होती हैं, आ, मैंने बहुत सारे केसेस ऐसे सुने हैं कि जो स्किन डिजीजेज है वो उन पानी से क्योर हो जाते हैं। और यूट्यूब पे एक चैनल है प्रवीण मोहन, आप उस चैनल पर भी विजिट कर सकते हैं। उसमें एक मंदिर के बारे में बताया गया है जहाँ पर जो वहाँ पर ना एक कॉन्सिक्रेटेड फॉर्म, कॉन्सिक्रेटेड लिंगम रखे हुए हैं, उनके थ्रू पानी होकर आता है और उस पानी के अंदर मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती हैं। तो ये जो यूट्यूब साइंटिस्ट हैं, ये साइंटिस्ट कुछ भी बोलते रहेंगे। सदगुरु ने एक बार कहा था कि मरकरी को सॉलिडिफाई कर सकते हैं, तो साइंस अपने आप को डोप कहने वाले लोग जो हैं वो ये कह रहे हैं कि मरकरी को रूम टेम्परेचर पे सॉलिडिफाई नहीं किया जा सकता। तो यूट्यूब पे प्रवीण मोहन ने मरकरी को सॉलिडिफाई करके दिखाया है, आप वो वीडियो भी जाकर देख सकते हैं। तो इन साइंटिस्ट, यूट्यूब साइंटिस्ट का ना लेवल ही कुछ और है, ये आपको बाहर निकलने नहीं देना चाहते, अपने उस शिकंजे से बाहर नहीं निकलने देना चाहते। मैं अब एक और चीज़, एक फ्लॉ और बताता हूँ साइंस में। जब न्यूटन थे, न्यूटन की थ्योरी ऑफ ग्रेविटी जो थी, ग्रेविटेशन, उस समय पर कुछ और थी, और जब आइंस्टाइन आए, आइंस्टाइन ने जो न्यूटन की थ्योरी ऑफ ग्रेविटेशन थी उसको गलत प्रूफ किया। ग्रेविटी का कारण क्या है, आइजैक न्यूटन, आइजैक न्यूटन ने जो कारण बताया था वो कारण गलत था। आइंस्टीन ने आकर बताया था कि जो अगर स्पेस में आप हैवी ऑब्जेक्ट्स को रखते हो तो उसकी वजह से स्पेस बेंड होता है, स्पेस बेंड होने की वजह से ग्रेविटी होती है। तो ये कॉन्सेप्ट आइंस्टाइन ने आकर दिया और इसको प्रूफ करके बताया था कि अगर स्पेस बेंड हो रहा होगा तो स्पेस के थ्रू पास होने वाली लाइट जो है वो भी बेंड हो रही होगी। तो उसके लिए फिर उन्होंने जब एक्लिप्स लगता है तो उस समय पर फोटोज खींचकर दिखाया था कि लाइट भी बेंड हो रही है। तो साइंस के कॉन्सेप्ट जो है वो धीरे धीरे क्या हो रहे हैं, बदल रहे हैं। आपने वो चीज़ भी ज़रूर सुनी होगी कि इलेक्ट्रॉन्स वेव होते हैं, वेव होता है या पार्टिकल होता है। पिता और बेटे ने इसी पे दो बार नोबेल प्राइज़ ले लिया, पिता ने अलग नोबेल प्राइज़ लिया और बेटे ने फिर नोबेल प्राइज़ लिया। तो जो जो साइंस है ना, ये एब्सोल्यूट नहीं है और धीरे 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 साइंस में फ्लॉज निकल रहे हैं और वो उसको एक्सेप्ट कर रहे हैं कि आज से पहले जो उन्होंने बोला था उसमें मॉडिफिकेशन हो सकते हैं, क्योंकि आज से पहले जो वो समझ रहे थे वैसा नहीं है। तो अभी मुझे ऐसा लगता है कि थोड़े समय के बाद ये भी प्रूफ हो जाएगा कि वाटर हैज़ मेमोरी। और ये अपने आप को अगर इतने ही बड़े कुछ यूट्यूब साइंटिस्ट अपने आप को स्पिरिचुअल गुरु भी बताते हैं, तो ये अगर स्पिरिचुअल गुरु गुरु है, अगर ये स्क्रिप्चर्स की ही बात कर रहे हैं, तो हमारा जो शरीर है ना, ये पंच तत्वों से बना है। तो जिसमें जो एक तत्व है पानी होता है। ये जो पानी है ना, इससे हमारा शरीर बना हुआ है, शरीर बना हुआ है इस पानी से। तो क्या हमारे शरीर के अंदर मेमोरी स्टोर्ड हो रही है? तो ये जो मेमोरी स्टोर हुई है वो कहाँ स्टोर हो रही है?
क्या हड्डियों में मेमोरी स्टोर है या मांस में मेमोरी स्टोर है? किसमें मेमोरी स्टोर है? सेवेंटी परसेंट हिस्सा हमारी बॉडी का क्या है? पानी है। तो उस पानी में एक मेमोरी स्टोर नहीं हो सकती क्या? ये मैं आपको सोचने के लिए कह रहा हूँ, आप सोचें। हर एक एलिमेंट की अपनी मेमोरी होती है, हर एक एलिमेंट की अपनी मेमोरी होती है, अपनी कैरेक्टरिस्टिक होती है कुछ। अगर आप एक पार्टिकल को, एक पार्टिकल है, किस, किसी भी चीज़ का पार्टिकल ले लो, एयर का मॉलिक्यूल ले लो या वाटर का मॉलिक्यूल ले लो, ठीक है, उस मॉलिक्यूल के पास आप अलग-अलग तरीके की वाइब्रेशंस प्रोड्यूस करो तो वो क्या कहेगा, जो मॉलिक्यूल है वो वाइब्रेशन की वजह से मॉलिक्यूल में कुछ एनर्जी स्टोर होगी। यही एनर्जी स्टोर जो इसके अंदर हो गई है, यही इसने मेमोरी कैच कर ली। अब जिस तरीके का वाइब्रेशन आया होगा ना, उसी के बेसिस पर ये वाइब्रेट करेगा। जितने जितनी एनर्जी हमने इसको यहाँ से दी होगी, जिस तरीके की एनर्जी दी होगी, आप इस चीज़ को समझना, आपके अंदर जो इमोशन स्टोर होते हैं वो किसी फ्रीक्वेंसी पर हो रहे होंगे। एक पर्टिकुलर तरीके का शब्द अगर आपको बोल दिया जाए तो आपके अंदर के इमोशंस अलग तरीके के होंगे। अलग एक पर्टिकुलर तरीके का मैं म्यूज़िक चला दूँ तो आपके इमोशंस अलग तरीके के होंगे। तो इसी तरीके से मॉलिक्यूल्स के अंदर जो है, जो आप वाइब्रेशन अगर क्रिएट कर रहे हो तो उनके अंदर कुछ ना कुछ स्टोर हो रहा है। और वही स्टोरेज जो है हमारे भारत में, भारतवर्ष में बोला जाता है कि जब आप मंत्रा चैंटिंग करो तो पानी रख दो वहाँ पर, क्योंकि जब आप मंत्रा चैंट कर रहे हो तो उसकी जो वाइब्रेशंस है उस पानी के अंदर स्टोर हो जाती है और बाद में आप वो पानी पी लेते हो। आपने देखा होगा कि भारत में आरती के बाद चरणामृत दिया जाता है। उस चरणामृत में दही होता है और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, पानी भी होता है। क्यों किया जा रहा है? क्योंकि जब आरती हुई है ना, तो वो जो चरणामृत है इसके अंदर आरती की वजह से जो एनर्जीज जनरेट हुई होंगी, वाइब्रेशन जनरेट हुआ है, वो उस चरणामृत में स्टोर हो गया होगा और तब हर किसी को थोड़ा-थोड़ा सा चरणामृत, चरणामृत पीने को दिया जा रहा है। तो जितनी भी चीज़ें भारतवर्ष में करी जाती थी, ये के ये इनकी पीछे हंड्रेड परसेंट साइंस थी, परंतु करप्शन हर जगह घुसता है। ये घुसना ही है, ऐसा होना ही है कि एक समय के बाद लोग जो है, जो आज से पहले साइंस जिसे कहा गया था, उसको छोड़कर उसे एक तरीके से उसका एक्सप्लॉयटेशन करने लग जाएंगे। जैसे कुछ लोग, कुछ लोग जो जिनको टीचिंग का भार सौंपा गया था, जिनको ब्राह्मण बोला जाता है, क्योंकि ज्ञान उन्हीं के पास था। ब्राह्मण वो है जिसने ब्रह्म को जान लिया, मतलब उसके पास किसी न किसी प्रकार का ज्ञान होगा। तो कुछ लोगों ने क्या किया, मैनिपुलेशन करने के लिए उन्होंने ये बोला कि केवल अब हम पढ़ा सकते हैं। तो और दूसरी बात ये है कि कुछ लोगों को वो कहते हैं कि ये लोग अछूत हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। कुछ लोगों का ये काम होता था कि वो शमशान घाट में रहते थे और वहाँ से वहाँ पर जो मुर्दे होते हैं उनको एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करना होता है। तो अब आप, अब आपको पता है कि हम लोग हर जगह का पानी नहीं पी सकते, क्योंकि पानी में क्या है, पानी मेमोरी को स्टोर कर लेता है। तो आप अगर शमशान घाट गए हैं तो वहाँ से आने के बाद आप नहाते हैं, अगर आप थोड़े से सेंसिटिव होंगे तो आपको पता चल जाएगा कि कुछ ना कुछ आपके शरीर में लगा हुआ है, उसको धुलना ज़रूरी है। तो अगर कोई व्यक्ति जो शमशान घाट में हमेशा रह रहा है, आप उसके हाथ का पानी नहीं पियोगे, क्योंकि आपको पता है कि वो जो वाटर है वो आपके साथ, उसके हाथ का जो पानी है या उस जगह का जो पानी है वो आपके साथ कुछ वहाँ की एनर्जीज ट्रांसफ़र कर सकता है। कई तरीके के फूड्स ऐसे होते हैं जो हर किसी के हाथ से नहीं खाए जाते हैं, जैसे चावल जो होते हैं हर किसी के हाथ के नहीं खाए जाते थे। तो ऐसी अनेकों चीज़ें हैं जो खाने के लिए मना किया जाता था, केवल और केवल इसलिए कि एनर्जी जो है वो कोई भी अपने ऊपर ना कोई ऋण नहीं लेना चाहता है, किसी प्रकार की नेगेटिव एनर्जी जो उनके लिए कंड्यूसिव नहीं है वो एनर्जी नहीं एब्जॉर्ब करना चाहता। तो इसीलिए लोग हर किसी के हाथ का पानी नहीं पीते थे। बट कुछ लोगों ने एक्सप्लॉइटेशन करने के लिए क्या किया, बोल दिया कि इन लोगों ये अछूत हो गए। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक्सप्लॉइटेशन, करप्शन हर जगह घुसता है जब, तो ये चीज़ें होनी ही है। और ऐसा क्यों हो रहा है ना, मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ। मैं लिंग महापुराण पढ़ रहा था और उसमें मैंने अध्याय का नाम तो मैं भूल गया, मैंने पढ़ा था कि ब्रह्मदेव ने अविद्या की सृष्टि करी, सृष्टि बनाई, अविद्या की सृष्टि। तो ऐसा होता है ना कि ये एक साइकिल है, आप पीक पे पहुंचोगे फिर नीचे उतरोगे। तो कोई ह्यूमन बीइंग पैदा हुआ जिसने अपने पीक को पहुंचा, उसकी वजह से जो, जो चीज़ है जो उसने ज्ञान दिया वो लोगों को तो कुछ समय तक चलेगा, लेकिन उसके बाद क्या आएंगे, ये अविद्या इतनी प्रबल होती है कि कुछ लोग जो, जो उस जगह पावर में पैदा हुए वो इसका एक्सप्लॉयटेशन करने लगेंगे। तो ऐसा होता है, लेकिन ये आपका फ़र्ज़ बनता है कि आपको उस चीज़ के पीछे की साइंस जाननी ज़रूरी है। इंडिया सोने की चिड़िया थी, बाहर देश से लोग यहाँ क्यों आए, इसको लूटने के लिए क्यों आए, क्योंकि उनके पास वो चीज़ें नहीं थी, वो इसलिए यहाँ आए और इसको लूट कर गए। ठीक है, यहाँ पर ही सबसे दुनिया की सबसे बड़ी लाइब्रेरी नालंदा, तक्षशिला, ये भारत में थी और यहाँ आकर अनेकों देशों के लोग जो है यहाँ आकर विद्या ग्रहण करते थे। ये जो यूट्यूब साइंटिस्ट है ना, इन्होंने भारत को सोने की चिड़िया नहीं बनाया था। इनसे पहले जो हम, हमसे कई साल पहले जो जनरेशन थी उन्होंने भारत को सोने की चिड़िया बनाया था। तो ये यूट्यूब साइंटिस्ट आकर ये कह रहे हैं कि जो भारत के स्पिरिचुअल गुरु है, आध्यात्मिक गुरु है, वो गलत कह रहे हैं। और ये यूट्यूब साइंटिस्ट जिन्होंने कुछ किताबें पढ़ी होंगी, और मुझे तो ऐसा लगता है कि अगर आप इनसे लॉज ऑफ मोशन के बारे में बात करोगे तो शायद ये उसमें भी घबरा जाए। तो ये जो यूट्यूब साइंटिस्ट हैं ये आपको आपके कल्चर से दूर करने की बात कर रहे हैं। और जो जो यूट्यूब साइंटिस्ट हैं इनमें कुछ स्पिरिचुअल गुरु भी हैं, ये अपने ही तरफ से चीज़ों को तोड़ मरोड़ के आपके सामने रख रहे हैं कि ये ये जो वेदांत है वो ऐसा क्या है, वेदांत का मतलब ये है। इस इस तरीके से परिभाषाएं बदलने लग जाएंगी। जब मैक्स मुलर भारत आया था ना, तो इन लोगों ने जो इंडिया के स्क्रिप्चर्स थे इनको ही बदल दिया। और मनुस्मृति में कहा जाता है कि बहुत सारे मॉडिफिकेशन कर दिए गए, और आज भी उसकी वजह से आप देख रहे हो इंडिया में कास्ट सिस्टम तो कुछ था ही नहीं। जब मैक्स मुलर पहली बार भारत आया था ना, तो मैक्स मुलर ने ये कहा था कि भारत का एक भी व्यक्ति ना शराब पीता है, कोई भी व्यक्ति जो है पतित नहीं है। अगर भारत में राज करना है तो यहाँ के लोगों को शराब पिलानी ज़रूरी है, इनके जो संस्कार हैं इनको तोड़ना ज़रूरी है, तभी हम इनके ऊपर राज कर पाएंगे। तो धीरे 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 करके उन्होंने ये चीज़ों ये चीज़ें करी और आप देख सकते हो फिर वो भारत के ऊपर राज करके गए। और उन्होंने हमारे अंदर हमारे ही स्क्रिप्चर्स के प्रति, हमारे ही कल्चर के प्रति घृणा पैदा कर दी। आप देख लो कि अगर आप एक सभा में जाके इंग्लिश बोलते हो ना तो आपका नाम होता है, आपका सीना चौड़ा हो जाएगा कि आपके आसपास के लोग ऐसे देख रहे हैं आपको। लेकिन हम आपस में ही एक भरी सभा है, उसमें अगर हिंदी में बात करने लग जाए तो ऐसा लगता है यार क्या बात कर रहे हैं। और कभी कोई इंग्लिश में बात करेगा तो अरे वाह वाह, चाहे सारे लोग हिंदी स्पीकिंग हो, सबको हिंदी समझ आती हो, पर फिर भी इंग्लिश में एक अलग रुतबा लगता है। ये किया उन्होंने किया क्या, हमारे कल्चर के प्रति हमारे अंदर घृणा पैदा कर दी। और कोलगेट वाले ना ये दिखाते थे कि कोलगेट बहुत बढ़िया होता है, और भारत वर्ष में उससे पहले लोग बताओ क्या यूज़ करते थे, दांत साफ करने के लिए कोयला यूज़ करते थे। और अब कोलगेट के जो नए वेरिएंट्स आ रहे हैं उसमें देखना चारकोल डाल रहे हैं। जब पतंजलि ने दंत मंजन निकाला, आयुर्वेदिक दंत मंजन निकाला, उसके बाद कोलगेट वालों ने वेद शक्ति निकाल दिया। सोचो कि अब वो भी वापस इस तरफ को ही आ रहे हैं। 200-300 साल आपके ऊपर राज करके गए और अब जो आपके यहाँ पहले होता था वही चीज़ को वो फॉलो करने लग गए। रामदेव बाबा के आते ही सबके मार्केट जो है, मार्केट में आयुर्वेदिक प्रोडक्ट इतने आने लगे। क्यों आने लगे? क्योंकि उन्होंने मार्केट ही बदल दिया। सो, हमारे अंदर हमारे कल्चर के प्रति घृणा पैदा करी गई थी और उसी का कारण है कि हम इतने वर्षों तक गुलाम रहे। और कुछ साइंटिस्ट अभी भी ऐसे हैं जो ये नहीं चाहते कि हम लोग उस चीज़ से बाहर निकले और हमारे हमारे कल्चर के प्रति हमारे अंदर ही घृणा पैदा कर देंगे कि मंदिर क्यों जा रहे हो, कुछ नहीं होता, कॉन्सिक्रेटेड स्पेसेस कुछ नहीं होते और पता नहीं क्या क्या बातें। ये यूट्यूब साइंटिस्ट यही कह रहे हैं कि ये प्राण प्रतिष्ठा कुछ नहीं होती, कुछ भी नहीं होती और कॉन्सिक्रेटेड स्पेसेस तो कुछ होता ही नहीं है, बस ये माइंड का खेल है। तो ऐसे यूट्यूब साइंटिस्ट को के लिए मेरे पास कोई शब्द नहीं है, बट मैं आप लोगों को अवेयर करना चाहता हूँ कि इन लोगों से थोड़ा सा, अगर वो अपने आप को इंटेलेक्चुअल कह रहे हैं तो आपको भी अपना इंटेलेक्ट यूज़ करना है, उनकी बातों पे एकदम से भरोसा नहीं करना है। वो कह रहे हैं कि sadhguru गलत कह रहे हैं, आपने उनकी बात पे तुरंत भरोसा कर लिया, वाह। और जो वो कह रहा है उस पर वो क्यों गलत नहीं है, जो वो साइंटिस्ट कह रहा है वो गलत क्यों नहीं है, आपने ये नहीं सोचा कि वो सही कैसे हो गया और sadhguru गलत कैसे हो गए। तो आपको भी अपना इंटेलेक्ट बनाने की ज़रूरत है। सोचो, वरना ये बेवकूफ़ बना देंगे हम लोगों को। दो बातें अच्छी कहेंगे, चार बातें अच्छी कहेंगे और, और एक बात ऐसी फंस, एक बात बिल्कुल गलत कह देंगे, आपको ही, आपके लिए जो लोग काम कर रहे हैं उनके अगेंस्ट खड़ा कर देंगे। तो ये इस चीज़ को समझो, चाल को समझो। आई होप कि मेरे पॉइंट को आप लोग समझ पाए होंगे। और जितने भी छोटे बच्चे हैं, आप लोगों को मैं एक चीज़ की श्योरिटी दे रहा हूँ कि आप लोग खुद भी देख सकते हैं कि जो भी बड़े-बड़े लीडर्स हैं, बड़े-बड़े स्पिरिचुअल लीडर्स हैं, sadhguru हो गए, श्री ओम हो गए, श्री ओम स्वामी हो गए, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो भारतवर्ष को ऊपर उठाने के लिए काम कर रहे हैं। ये लोग, ये लोग आपको कभी पीछे नहीं ले जाएंगे। ये पूरे भारत, पूरी दुनिया को इस ऊपर उठाने की बात कर रहे हैं। तो इनके अगेंस्ट अगर कोई कुछ बोल रहा है तो आपको समझ जाना चाहिए कि कुछ ना कुछ तो कारण है, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ है जो आपके अगेंस्ट ही जिसको बोया जा रहा है, ठीक है, आपको ही नहीं बढ़ने देना चाहते। इस वीडियो में बस इतना ही। किसी और टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, उस टॉपिक के ऊपर मैं वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कारम, धन्यवाद।